जय हिंद साथियों, आपसे ग्रेट वेलकम है Army Tayari dot in YouTube channel पर। SSC GD 2021 का फॉर्म काफ़ी लोगों ने भर दिया, लेकिन यहाँ पर मुझे जो है भर भर के कमेंट आ रहे, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर मैंने ये गलती कर दी, वो गलती कर दी, क्या मेरा फॉर्म जो है Reject हो जाएगा, क्या मेरा फॉर्म Reject हो गया है। तो मैंने इसलिए आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो। आप जो है आपका फॉर्म Reject हुआ है या फिर नहीं हुआ है, ये आप खुद से पता कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल पर। किस तरह पता कर पाएंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस वीडियो में बने रहें, चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबा के रखें। इसके अलावा यहाँ पर ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर SSC GD का 2011 से लेकर 2018 का डल चुका है, आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। प्रैक्टिस सेट पेपर भी इसमें कुछ कुछ दिया गया है, तो आप इन सारे का पीडीएफ क्वेश्चन आंसर का डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Whatsapp Group का भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर हम आ चुके हैं। एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, आप अपना जो भी ब्राउज़र है, क्रोम हो चाहे ओपेरा हो, आप किसी में भी खोल लीजिए। खोलने के बाद एसएससी की जैसी यहाँ पर वेबसाइट खुलेगी, बिल्कुल इसी टाइप का इंटरफेस आपको वहाँ पर दिखेगा। और वहाँ पर जैसे ही खुलेगा तो यहाँ पर आपको एक साइड में जो है लॉगिन बार मिल जाएगा। यहाँ पर लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा, इसमें यूजर नेम यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। जब आपने फॉर्म भरा होगा तो उस समय आपको यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड नंबर जो है दिया गया होगा। अगर आपको नहीं मिला तो आप कैफ़े वाले से भी मांग सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप जिस ईमेल आईडी को रजिस्टर किए थे जब फॉर्म भर रहे थे उसी ईमेल आईडी में जाएं। वहां पर आपको जो है एसएससी की तरफ से यूज़र यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आया होगा। उस पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर कैप्चा फिल करने के बाद इसे लॉगिन कर लें। और जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा, एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको यहाँ पर latest notification, application history, modification, registration, result and marks यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आप दो तरीके से चेक कर सकते हैं। पहला, यहाँ पर अगर लेटेस्ट नोटिफिकेशन में ही आपको इस टाइप का दिख रहा है तो सही है, अगर यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आप इस वाले जो एप्लीकेशन हिस्ट्री यहाँ पर क्लिक करें और उसके बाद आपके सामने भी जो है यहाँ पर SSC GD का जो आपने फॉर्म फिल किया वो आपके सामने खुल जाएगा और उसके नीचे यहाँ पर कुछ इस टाइप का स्टेटस आपको यहाँ पर दिखेगा। तो इस वाले जो यहाँ पर स्टेटस दिख रहा है, यहाँ पर SSC GD constable का यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पर अगर देखे जाए तो यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है कि आपने जो अप्लाई किया, प्रिंट किया, डाउनलोड किया, सारा कुछ लिखा हुआ है। बस यहाँ पर आपको जो है एप्लीकेशन स्टेटस करके जो लिखा हुआ है यहाँ पर इस वाले एप्लीकेशन स्टेटस को क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुलेगा और खुलने के बाद आपको पूरा यहाँ पर दिख जाएगा कि आपका जो यहाँ पर कांस्टेबल जनरल ड्यूटी का जो आपने फॉर्म भरा है उसका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन, फ़ोटो, सिग्नेचर, यहाँ पर अप्लाई फॉर्म जो है Accept पेमेंट स्टेटस और एप्लीकेशन स्टेटस सारा कुछ दिखाने लगेगा। यहीं पर आपको पता चलेगा कि आपका फॉर्म Reject हुआ है या फिर नहीं हुआ है, या फिर अभी कहाँ पर पहुँचा है, किस प्रोसेस में, ये सारा कुछ इसमें लिखा रहता है। अभी अगर जितने बच्चों ने फॉर्म भरा होगा, क्योंकि अभी फॉर्म भर ही रहा है, सब बच्चे अभी भर ही रहे हैं, लास्ट डेट अभी आया नहीं है, लेकिन जैसे ही लास्ट डेट ख़त्म होगा उसके बाद ही यहाँ पर आपको जो है आगे का प्रोसेस दिखाएगा। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं सब में यहाँ पर जो है provisionally accepted, provisionally accepted, provisionally accepted और यहाँ पर भी लास्ट वाले में प्रोविजनली एक्सेप्टेड लिखा हुआ है। प्रोविजनली एक्सेप्टेड का मतलब ये होता है कि ये ना ही आपका Reject हुआ है ना ही आपका Accept हुआ है, सिर्फ और सिर्फ शुरुआती तौर पर इसे जो है आपका स्वीकार कर लिया गया है। लेकिन फर्दर अगर आगे जा कर के उसमें कोई भी खामी पाई जाती है, कोई भी गलती पाई जाती है तो उसे बाकायदा Reject कर दिया जाएगा। तो ये अभी प्रोविजनली एक्सेप्टेड सबको दिखा रहा होगा, लेकिन यहाँ पर अगर एक्सेप्टेड लिखा रहा है तब आपका फॉर्म Accept हो गया है, अगर Reject लिखा रहा है तो आपका फॉर्म Reject हो गया है। मॉडिफिकेशन करने का ऑप्शन SSC GD कभी भी नहीं देती, आपको यह ध्यान रखना होगा। नोटिफिकेशन में बाकायदा इसके बारे में लिखा हुआ है, तो कोई भी यहाँ पर ये चांस नहीं रखे कि आपका जो है आपको मौका मिलेगा कि दोबारा आप जो है इसे रिकरेक्ट कर सकें किसी भी तरह से। तो ये चीज़ें नहीं है। हाँ, कुछ ए, आ, कुछ ट्रिक्स है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। अगर काम कर गया तो ठीक है, अगर मान लीजिए किसी ने गलती कर दिया है, फ़ोटो वगैरह में डेट वगैरह नहीं डाला या फिर कोई और भी गलती हो गई है नाम वगैरह में, तो आप जो दूसरा आईडी कार्ड से जो है या फिर आधार से किया तो पैन कार्ड या फिर कोई और आईडी कार्ड है उसके थ्रू एक बार अप्लाई करने की कोशिश करें। अगर अप्लाई होता है तो ठीक है, अदरवाइज़ आपके पास कोई और चारा नहीं बचता। तो आप ये सारी चीज़ें समझ चुके होंगे आपका फॉर्म Reject हुआ या फिर नहीं हुआ, आप कैसे चेक कर सकते हैं। और बिल्कुल आप फ्री में अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं क्वेश्चन पेपर और प्रैक्टिस सेट का, तो नीचे लिंक है, उस लिंक को क्लिक करें और सारा कुछ डाउनलोड करें बिल्कुल फ्री।